लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइटिन को प्रेस करें अ झ सुनोथ चैनल्स को स्थर प्रॉब यो यू झ स्थर अखितS बीच करेंべे लिए अगा हो इसर शेस्ट नाज करें बड़े लिए्यब प्रीज से प्रीज से पुटो से अजारीटी वीज्टी है कर दो कर फ्रवी कि चाक दोरा भांजस दूरे के चाक खोरावी कि चा सबुदरे कि चामले थांगा कि उन्हेंगा तारे धिर्कार क कि बामले दिकमारी क पर जा antigनी तर्वीर लुछुजLY भाज बाजस दुदरे की नहाद। कि छो अबाजरा अहाँ है ... कि लुटे जुटेंए ये जुटेंए ये जुटेंए है झाल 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 ये रश्ट झाल झाल याल मेरी दोस्ती मेरा प्यार तेरी दोस्ती मेरा प्यार आड... आडे... बाईस आफ? मैं दोस्टी कात बदाखवा हाँ आडे... ये तो अपना दोस्त ने हाँ आड़ाँ खलाए खलाए खशोगा है खलाए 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 फंह मैं शात खब zूएकत खलाए ख़ी है खरज कालाए кв atrás खलाए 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 dads खलाए खलाए हम केछड़ builders करना यहर दुरिंगरोट पर सब्सान्थ तारी है तारी हलो, पुलीस, हलो पर सब्सान्थ पर्सम् मैं, मैं दोस्तिका आद बड़ाता हूँ पर सब्सान्थ चलो, आप मेरी पूरी बात सुनी नहीं रहें इंस्पेक्टर साहब यह एक बहुत बड़ी साजिश है इंस्पेक्टर साहब वो मुझसे पूछ रहे थे के कोचिंग का माल किस ने पकड़वाया गोवा के गोदामों की खबर फुलीस को किस ने दी, अब मुझे क्या मालूप नामे कभी गोवा गय था ना कोचिंग धरब कल तुम जहां गय थे, हमेवाले आ सकते हो? यही है वो कमरा इंस्पेक्टर साहब क्या मैं आपके कुछ मज़द कर सकता हूँ यही है वो आदमी क्यों ने रुत्म जोरी साहब पहचा ना? आपको? बिल्कुल नहीं जिंदिगे में पहली बार देख रहा हूँ इनको अच्छा अच्छा कौन है आप? पुलीस को देखते ही याददास्त गाइब हो गई आपकी क्या बात है इंस्पेक्टर? इनका कहना है कि कल रात आपने या लेकर आया और मारने की कोशिश की इन्हे? मारने की? क्या कहरें आप? कल तो यहां कोई था ही नहीं मैं खुद दिल्ली में नहीं बंबे में था बंबे में जूट बोल रहा इंस्पेक्टर साब जूट आप प्लेन का टिकेट खुद ही देख लीजिएगा आज सुबही आया हूँ देखिए नरतम जहरी में चमला उत्रा तसल्ली होई कोई एक चलिए मान लिया कि मैं इनसे मिला नहीं इस हॉल में आया नहीं तो फिर मुझे कैसे मालूम हो सकता है कि यहां क्या-क्या है क्या-क्या है एक मिनिट मैं आपको बताता हूँ इंस्पेक्टर साब यहां शराब की बोतले रखी हुए इन्हें बोतले नजर आ रही है जरा इसकी जाश तो कीजिए समेरे समेरे पीतु नहीं रखी इंस्पेक्टर साब एक मिनिट आप तो रोज ही देखते होंगे के मुझेरम कितना भी अपने आपको बचाने की कोशिश करे वो कोई ना कोई निशान जरूर छोड़ जाता है कल देखिए कहां है निशान इंस्पेक्टर साब इससे किसी पागल खाने में भरती कीजिए नरुत्तम जोरी मैं तुम्हें बलो ताप छोड़ देता हूं इसे में अकलमंदी है चलाँ देख लिया तेरे सबूत ने खांदान का क्या नाम रोशन किया है इसकी करतूत कहां से कहां पहुंच गई है पुलिस स्टेशन, कोड, जेल भागवान न करे भाया ऐसा न को इत्मिनान से खाने तो दो मेरे बेटे को हाँ खिला और खिला अपने जाटले को अरे इसने तो मुझे कच्चा ही खा डाला प्राविडेंट फंड की रकम देकर जमानत पर छुडा कर लाया हूं और अवकील का खर्चा कोड का खर्चा और चक्कर पर चक्कर लगाने पर भी कोई गारंटी नहीं कि छुटी जाएगा और नहीं छूटा तो छे महीने के लिए अंदर एक बार जेल गया तो समझ लो खा जी बोल रहा हूं जिस मुसीबत में तुम फंस गया हो उससे तुम्हे सर्फ एक ही इंसान निकाल सकता है असली कमल मलोतरा जो इस वक्त होटेल कॉंटिनेंटल रोम नंबर 229 में मौजूद है मगर आप ये सब मेरे बारे में कैसे जानते हैं कौन है आप होटेल कॉंटिनेंटल रोम नंबर 229 मिस्टर मलोतरा को है कमल मलोतरा मिस्टर कमल मलोतरा हम अंदर आ सकता है जी तुम्हे मेरा नाम कैसे मालूम हुआ कैसे नहीं मालूम है जी ये कमरा आपी के नाम रजिस्टर है जी हां करेक्ट तुमने इस कमरे में किसी और को देखा तो नहीं कैसे देखता जी बाहर साइंग लगा था डू नॉट डिस्टर्ब अब हम आ गया है सब साफ कर देगा जी अभी नहीं तुम बाद में आना हर काम बाद में हर काम बाद में आइसा होईगा तो हमारा देश कैसे आगे बड़ेगा जी हलो अच्छा तक कबल मनोत्रा साथ आप कमरे में है करनो तुम कितने अफसोस की बात है आपने हमारी आवाज नहीं पहिशारी अगर हम आपके आवाज पहिशान के प्यार उत्तम चोहरी चलिए खादियम को पहिशान तो गिया जनाब कर आप हमारे महमान थे आज हम आपके महमान बनने जा रहे हैं जोहरी तुम बहुत बड़ी गल्ती कर रहे हैं मैं तुमसे कितनी बार कहूं कि मैं वो कमल मनोत्रा नहीं हूं जी हाँ जी हाँ आप वो कमल मनोत्रा नहीं हैं हाँ ये बात आ और है कि आप कमल मनोत्रा के रूम से कमल मलोत्रा के फोन से कमल मलोत्रा की आवाज में बात करें फ़ला आप कमल मलोत्रा कैसे हो सकते हैं हलो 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 कमल मलोत्रा जी अभी तो कमरा साफ कर सकता है जी यह सब क्या करते है जी दर्मा दर तूल दाएगा जी वह बहुत ख़तरनाग मुझ्रिम है हां यहले जाभी करता कुटा नीचे भाग गया है तुम लप सजाओ तुम सीछरी सजाओ महाँ I'll get you a bastard I'll get you I'll get you झाल कर झाल प्रवा चॉपार जो हुआ जो भॉट इसे लिगान इलो तो मारे जोलो मेरेसाथ आठनाऴ मैं आठनाव कर दो जानाव लिखा? आठनाव हुआ आए टेavy खुनक देखुए फुनक थेखुए आठनाव मैं देखुए कर दो एक कर दो कर दो ऐ कर दो प्रहो, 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 प्रहो! इतीनी रादक्व ए, को इतीनी जोल्ष तरवा आपिरता है. अरे पुलिस मैं रिपोर्ट कर दूंगा पुलिस अलाट तलाशयो आगर ये हो क्या रहा है हमें बताईए भी तो कमल मलोतरा कहा है कमल मलोतरा आजी वो कहीं भी हो आपको उससे मतलब हमारे पास उसकी ग्रफतारी का वारंट है क्या किया है मेरे बेटे ने नरतम्जारी का खौन नहीं जूटे मेरा बेटा खौन नहीं कर सकता भाया कबल खून नहीं कर सकता आपको बयान देना पड़ेगा आप चलिए हमारे साथ का रहा है प्लें स्टेशन एक मिनिट देख लिया है चोटी बेहन, अब तेरा सपूत मुझे पुलीस स्टेशन की भी हवा खिला रहा है, चलिए इंस्पेक्टर साब मा, कमल, कमल तू हो, ये क्या मा, तू रो रही है, कमल, कमल तू ठीक तू है, ये क्या है खुण, तू ये सब सच है, तू ने किसी को खुण कर दिया मा तुझे भी मुझे पर भरुसा नहीं, ये सब जूट है, गलत है, इल्जाम है फिर, फिर ये सब क्या, कमल, मुझे सच सच बता क्या हुआ मा उन बदमाशों ने मुझे μानने की कोशिश की गलती से उनका एक आदमी मर गया और सारा इल्जाम मेरे सर पर आ गया अब पुलीस मेरा पीछे कर रही है अब क्या होगा? सिर्फ एकी रास्ता है जिस घुंडे ने एक खून किया है उसे पकड़ के पुलीस के हवाले कर दूँ लेकिन यह तू कैसे करेगा? यह टिकेट है वो कल की ट्रेंज से बंबई जा रहा है मैं भी इसी ट्रेंज से जाऊँगा और उसे पकड़ लूँआ इसके सिवा और कोई चारा नहीं मुझे जाना होगा लेकिन लेकिन तू और खात्रें पर तो नह पड़ जाए अरे मा, जो अपने मामा जैसी मुसीबत का मुकाबला करता आया हो वो और किसी मुसीबत से क्या डरेगा है मगर कमल मा, तू मेरी बिल्कुल चिंता मत कर कमल मैं जाती ही चित्धी लिकूँ न हा कमल कमल प्रीक जात्रों से बंबी के लिए गारी रवाना होने वाली है यात्वियों से निविदल है की व अपना स्थान घरंण कर लें ट्रेन आं प्रीक नमब 4 आलो पर भीप्र बंबी पैसंजरी अरिवेस्टेट के लिग ग्लारेश शीज़ कर दो अछो कर दो कर दो आप्वार कर दो आप दो मार्ण आप आप अजब कर दो अच। यह क्या बतमीजी है I'm sorry I'm very very sorry मैं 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 समझाता है कि आप मेरे दोस्त है वो बिलकुल ऐसी जीन्स पहनता है न अब मेरा पेपर देंगे जी स्टुर्व यह क्या इसका सिर्व यही मतलब है कि सफ़र के साथ साथ बाते भी होती जाएं तो अच्छा है ना है अधर वे मेरा नाम अशुक सक्सना है आपका पंखल तुम आदमी हो कि जानवर है पंखा उस तरफ करो यह करसून मेरा नहीं मैडम पंखेका नहीं इसे मैं अपनी तरफ करता हूँ, और यह आपकी तरफ चला जाता है इडियट हाथ अताओ, मुझे मालूम है, तुम यह सब जान बूच के करे हो, हाथ अताओ यूज काउंज्र, मैं अभू तुम्हें इस कंपार्टमेंट से बाहर निकलवाती हूँ, इडिया आप तो एक जेंटलमेन है, अगर कोई भी खुनी हमारे सामने आ जाए, तो हम उसको फॉराण पैचान लेते हूँ जाए झाले जी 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 साहते हैं प्रस्ट एक प्रस्ट प्रस्ट से एक बात फिर माफी मागता हूं यह जो पुलीस वाले है न उन्डे बदमाशों को छोड़कर मुझ जैसे शरीफ आदमी के पीछे पड़ जाते हैं मेरा कुसूर सिर्फ इतना था कि मेरे पास टिकेट नहीं थी और हां आपने मुझ पर जो हैसान किया है कभी जिन्दगी ने मौका दिया और आप पर यह वक्त आया तो काम आजाओंगा यह अशोक सक्सेना बड़े काम की चीज है इसे देखे हैं हुँँ हुँ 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 ता उदो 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 अजए जायर यह यह क्या हरकत है आदमी कहा है देखे नहीं मैं जानती हुँ कि यह कहा है और ना ही मैं जानती हूँ कि ये कौन है I see तो आप किसी को जाने बिगर रोमैंस करने लगती है सश्चिज बताओ वो कहा है वो खुनी है और पुलिस को इसकी तलाश है अच्छा अब मेरी समझ में आया मेरी पीट पर छुरी रखकर वो पोस क्यों बनाया था ताकि आप उसे देखने सके ये जासा किसी और को देना मैम साब क्या कह रहे हैं मैं तो उसकी कंपलेंट करने के लिए आप ही के पास आ रही थी आपको जो भी कुछ कंपलेंट करना है और हम दे जो भी कुछ पूछना है पुलीस स्टेशन में पूछेंगे मास साब अगले स्टेशन पर गाड़ी रोक दीजिए देखिए इंस्पेक्टर साब मेरा बंबई में एक बहुत जरूरी अपॉंटमेंट है और मैं उसे मिस्स नहीं कर सकती सॉरी मेडम यारे अरेस्ट इंस्पेक्टर साब आप नहीं जानते आप क्या कर रहे है मैं सही वक्पर बंबई नहीं पाँची तो पताने क्या हो जाएगा मेरी बात तो सुनिये ठीके ठीके बाद में बात करेंगे रामजिंग रामजिंग यह क्या रामजिंग ठेब रामजिंग ये सर रामजिंग ये क्या है सब बने आन है अरे गदे के बच्चे तुम्हारी वर्दी कहां पर है पलिस हेड्कॉर्टरस टुवाल यूनिट्स मिलापूर स्टेशन से एक पलिस जीप चोरी हो गई है पीछे एक लड़की लाल कपड़े पहने बैठी है जहां भी नजर आए वारन गिरस्तार कर लो ये सब क्या है कौन हो तुम तुम काड़ी रोको मैं कहती हूं काड़ी रोको बचाओ बचाओ कोई है अरे काड़ी रोको कोई है बचाओ चिलाने से पहले ये मत भूलो के पुलीस मुझे खून के इज़ाम में तलाश कर रही है और अगर मैंने एक और खून कर दिया तो मुझे दो बार फासी नहीं लग सकती खूनी कातिल गुंडे दो मिनिट में ये हदकड़ी तुम्हारे हाथ में होगी तुम पुलीस से नहीं है यह हाईवे क्रोसिंग पर रोड ब्लॉक लगा दो जोगी नंबर 11 जोगी नंबर 11 हर रास्ते पर निग्रानी राख सर पूरे एरिया के ट्राफिक कंट्रोल को सक्त इंस्ट्रक्शन पहुचा दिये गए हैं मुल्जिंग बच कर नहीं जा सकता हम हाँ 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 इस इंस्पेक्टर सक्सेना बोल रहा हूं मेरे साथ मिरिस्टर साथ रतलाम जा रहे है हाँ नंबर 4 कि नाका बंदी खोल दो गाड़ी रोको अरे गाड़ी रोको यह आपी पूलीस नहीं है बचाओ बचाओ अरे खड़े-खड़े क्या देख रहे हूं मेरे ओ क्या अरे मैं जहाँ जहाँ हो है नंबर 3 की तरव मुड जाए आट की तरव जा रहा है उत्का पीछा करो अ अब को हम आप पाड़ की तरव पाड़े लूड करो जल्दी यह क्या हद्कड़ी अभी तक तुम्हारे ही हाथ में तुष्मनी छोड़ो और दोस्ती कर लो मैं बड़े काम की चीज हूँ कि तुम्हें बॉंबे जाना है ना तो वहां पहुचने का एक ही तरीका है जो ट्रेन छोड़ी थी वही ट्रेन फिर पकड़नी पड़ेगी रतलाम से तुम क्या हाँ हट जाओ जाने तो मुझे अब तो जहां जाएंगे साथ साथ ही जाएंगे तुम मेरे पीछे क्यूं पड़े हो क्यूंके त्रेन में तुमने मेरी जान बचाई अब मेरा फर्स बनता है कि मैं तुम्हेरी मदद करों क्यूं मुझे एक खूनी की मदद की कोई जरूरत नहीं ओ तो ये बात है आओ देखो मैडम पुलीस ने मेरे लिए इनाम दस हजार जरूर रखा है लेकिन मैंने कोई खून नहीं किया असली खूनी उसी ट्रेन पर है और जब तक मैं उसे पकड़ नहीं लेता मैं अपने आपको बे एस एस ओ मैम साब मिस्स एस ये आपका सूटकेस यही छोड़ दू या रतला पहुचा दू एई जाने भी दोयार छोड़ इनकार देखो ना जितनी दूर जाते हो और पास आते हो आते हो जाने भी दोयार छोड़ इनकार देखो ना जितनी दूर जाते हो और पास आते हो आते हो जाने भी दोयार जुन्जला रहे हो तुम क्यों उससे में इतना ये तो अभी है मेरा छोड़ा सा करिश्मा जुन्जला रहे हो तुम क्यों उससे में इतना ये तो अभी है मेरा छोड़ा सा करिश्मा देखो ना आखें जब दिखाते हो और पास आते हो आते हो जाने भी दो यार छोड़ो इनकार देखो ना जितनी दूर जाते हो और पास आते हो आते हो जाने भी दो यार साथी तुम्हारे हम तो है उम्र भर के मोडा नहीं करते मुझ यू हम सफर से साथी तुम्हारे हम तो है उम्र भर के मोडा नहीं करते मुझ यू हम सफर से देखो ना ऐसे छोड़े चाते हो और पास आते हो जाने भी दो यार छोड़ो इन था देखो ना जितनी दूर जाते हो और पास आते हो आते हो जाने भी दो यार जाने भी आते हो मुझ आते हो पास आते हो इन तुमिझ दो हम जाने पास वागत कितना ही करते जाओ हमसे किनारा लेना ही बढ़ जाता है आफिर सहारा कितना ही करते जाओ हमसे किनारा लेना ही बढ़ जाता है आफिर सहारा मेरी चाँ बोलो दूर जाते हो यार के पास आते हो आते हो चान भी दो यार जोडो इन खार देखो ना जितनी दूर जाते हो बाप रे पचास किलो मेटर अब इतनी दूर कैसे जाएंगे ऐसे ये क्या लिफ्ट ले लेंगे जैसे कि तुम्हें लिफ्ट मिल जाएगी अरे ये जादू कांग उठा है जब जिसे जहाँ चाहे वही रोक दे बाते बहुत बनाते हो जरा गाड़ी रोक के तो दिखाओ गाड़ी क्या मैं तो सूपर पास्ट ट्रेन भी रोक दूँ ये देख तैंक यू अब पेश है फॉमिला नंबर दो अगर मैं इससे ऐसे करो ज़रा समुष कराके तो वो मुझे जिन्दा दिल समझेगा और जिन्दा दिल आदमी के साथ सफर यू कटता है यू जी हाँ जभी मेरा सफर कटता ही नहीं अब फॉमिला नंबर थ्री ये ज़रा लंब मैं अभी तक अंगुठे की तरफ ही देख रही हूँ शराब पी हुई थी सालने मैं पॉमिला नंबर दो ट्राइ करता हूँ जब सौ तक पहुंचाओ तो मुझे जगा देना हाँ हुआ pourquoi है पॉमिला पी ूई? तर क loyalty सुष्या यह नदर नहीं आता क्या परशूब यह रूप यह रूप यह शाला देखते नहीं क्या आद्मी समीट पर लेता है बस बस बहुत होगया बबाद बहुत होगया क्या अब मुझे देखो तुम्हे आये आये आप भी अपने अर्मान निकाल लीजिए यह तुम्हारा जादू का अंगुठा है ना इसे काट के जेव में रख लो कोई काम का नहीं है मुझे देखो मेरे एक इशारी पर ट्रक रुप गई तो इसमें कुनसी बड़ी बात है यह तो कमाल है तुम्हारे लड़की होने का यह औरत जाथ ही ऐसी होती है हर आदमी को दया आ जाती है रहने दो रहने दो क्यों रहने दू तुम पर तरस खाकर मैं भी ट्रेन छोड़के चलाया था याद नहीं जैसे के भूल सकती हूं यह जीर है तो रहने दो हूं आ इसम्हार आज़ाए नाजूक चमली है न कहीं हंडी शटी ना तूट जाए मापकरना बाबजी गढ़ आ गया था आप रोव एकदम क्लेयर है है रोको रोको अरे रे अशोक, कमीने, कड़ी रोको, कड़ी रोको चिलाले चिलाले इतना चिलाना है, यहाँ तो यह कोई बजाने वाला नहीं, वो तो कई पड़ाव रास्ते में वो तु किदे जिली पारी है हंदरा जाना कर लोको मुसले फिलाली, कर तो कारी जिलाले इत मेशना आते कर दोड़ी जिली बेः वो proprio बॉन्से हुः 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 फूऑ हुई जुब कि गर्जारा सेथा है, इंड वा जना जड्ना जा ये कि अ कि अ अ इंड ए रहूई जडों है कि इंड, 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 वा जा जाडों है अज़ इस दोड़ा अज़ा! अज़ आपास। अज़ पास्ट, इसे एक अज़ा इसे? अज़क! हाँ इसे? जोड़ा! फसस से लिए एक पास। इए हाँ कи तृब्ढश बंझाए। कि बख事情 इटए। एप ते... एक, हुए। एक बएक घक... Haa! Break! Break! Haa! Haa! Aşok! Break! Cami! Haa Cami! Haa! Cami! Aşok! Haa! Hei! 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 गुआओ जीवाई घ्राओश ही न्राओश ऑश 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 में ऑश से ऑश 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 प्रॉज्ट प्रॉड़ इस्ट अइस्ट इसक आप अशोक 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 सास भी नहीं चल रही है हाँ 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 नबस तो तेज हो गई है हाँ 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 अच्छा तो तुम होश में हो हल्गिस नहीं ते बिलकुल बे हो है बदमाश बेश 말고 में कर रहा था है आज नेकी करने का जिमाना ही नहीं रहा बिलकुल नहीं रहा अब एक ही जिमाना है आउं प्यार का डेखो कुछ देखी तो रहा हूँ ओफो, तुम समझते क्यों नहीं मुझे बहुत जल्दी बंबाई पहुंचना है बंबाई, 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 क्यों जाना है? मैं मॉडलिंग का काम करती हूँ और मुझे बंबाई में ऐसा मौका मिल रहा है कि मेरी जिन्देगी बन जाएगी और अगर ये मौका मेरे हाथ से निकल गया तो मेरी जिन्देगी बिगड जाएगी कैसा मौका? अशुक! प्यार का चोड़ो मुझे, मैं प्यार के मूर में बिल्कुल नहीं हूँ चोड़ो नहीं, तो मैं अभी ले आता हूँ मुझे, लफंगे, मैं तुमसे बात तक नहीं करूँगी मत करो, बगर प्यार तो करोगी न मूँ फेर कर यूँ चली जवानी, याद आ गया रूठना किसी का अगयाि और याद रूठना कैपनी, अप मुझे राइट कर दा दा करो एक नहीं हूँ आप मुझे एक राइट दे सकते हैं एक बहूँत खुबसूरत लडकी है लडकी? मेरी वहलब कर देजे नहीं हे एक आपकी लिए सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें थर्षर्म lang गया है जो तक का जरुद्थ तरफ मुझे क्यूं तुम्हारा और मेरा रिष्टा ही क्या है मैंने तुम्हें कुछ डिया अब तुम्ही कुछ दो तुम्हें क्या दिया दिल और उसके बदले में तुम मुझे मोफबत दे दो तुम दुनिया के आखरी आदमी होते फिर भी मैं तुमसे प्यार नहीं करती अच्छा फिर अल्विदा, गुडबाय, खुदा आपेज, चलिये अरे अशुक, तादा अशुक रुक जाओ, रुक जाओ, अशुक अशुक, आएट यू, आएट यू अरे व्युक, आपेज, अशुक, यूएग, तादा चाल को कोई होगा तुमसा कहा देख व्याले साथों आसमा और कहिए जाए हम कहा चान्द कोई होगा तुमसा कहा देख व्याले साथों आसमा और कहिए जाए हम कहा चान्द कोई होगा तुमसा कहा देख व्याले साथों आसमा चान्द कि सीवक्षब टुमसा कहा देख व्याले साथों ऑसिन्त करता. अजी मैंने कहा कुछ तुम भी कहो चुप खड़ हो क्यों बन के हम भी खड़ जाए तो क्या करोगे छोड़ो मिलना तन के अज मैंने कहा कुछ तुम भी कहो चुप खड़ हो क्यों बन के हम भी खड़ जाए तो क्या करोगे छोड़ो मिलना तन के मान भी तो कहना जाने जा ओ चांट कोई होगा तुमसा रहा देख जाने साथ हूँ आजमा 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 शुभार दखान्त ना मिलाओ नजरबा इसमे मकर हे कोई पते बाहली जो तुम न बोले तो बोलती है अब ये बन के काली न मिलाओ न जर्बाद इसमें मगड़ है कोई पते वाली जो तुम न बोले तो बोलती है अब ये बन के काली प्यार है तुमको भी कहड़ो हाँ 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 बलो बलो हाँ हाँ चांद कोई होगा तुमका नहाँ देख दाले साथो आसमा मुझे वो पर जाया के लाँ चलो पैर जई चाहन का मुझे वह पर गया के ना है प्यार तुमसे अब तुम खुश मुण नहीं चलो अब चाहे तुमझा ओ, तु आशिक तुम सा जाई जहाँ देख रालिक साथ हो आसला और यही जाई हो नहाँ ओ, चान कोई होगा तुम सा रहाँ देख राले साथ हो आसला और यही जाई हम कहाँ चान कोई होगा तुम सा रहाँ ओ, चान कोई होगा तुम सा रहाँ लाला, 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 टिकेट प्लीज टिकेट एक मिनिट के लिए मैंने तुम्हें पहचाना ही नहीं यही तो बात है अब वो खुनी भी मुझे नहीं पहचानेगा और उसे हम उसे पकड़ लेंगे हम सब्सक्राइब मुझे पता नहीं कि मेरे रास्ते में क्या क्या खतरे हैं तुम मेरे साथ रहोगी तो मुझे हमेशा तुम्हारा लगा रहेगा तो फिर हमें अलग होना पड़ेगा सिर्फ एक दिन की तो बात है मैं अपना मकसद पूरा कर लूँ फिर तो वक्त है सुना है बैंड स्टैंड बड़ी रोमैंटिक जगह है कल वहीं मिलेंगे दस बजे नहीं क्या नौ बजे एक मज़े की बात बता हूं हम इतने करीब आ गये हैं और मैं तुम्हारा नाम तक नहीं जानता सोनिया श्रीवास्ता सोनिया श्रीवास्ता हलो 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 अरे यह क्या आपकी वर्दी कहा है हुआ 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 है चलो पहले मैं बैठा था पहले मैं बैठा था अरे पहले मैं बैठा था दोनों गलत पहले करामत खाम बैठा था बाई लोग यह मेरा लंचावर तुम्हें गंटे बाद आना है हुआ है अरे मेरी बात तो सुनिये वो मोडर सैकल वो हाद में खुनी है उसका पीछा करना है मैं आपको डबल दूंगा खुनी है पीछा करना है अरे तो पहले बोलना चाहिए था ना छोटे ले पकड़ खिलाते रहे अब तू देखना मेरी करना हूँ तक्रूड है अरे मदा ऻाया गया वहाँ अरे मैग्सीम में पड़ा था फिल्मों में देखा था आज जिंदगी में देखरे, मदा आगया, गोवी गोवी क्या? गोवी, गोवी वोसे को उससे मोड़ा सेकल मोड़ी कोई बात ले, मैं उसकी घरदन मोड़ा दूँगा यह कहा जा रहे हो है? वोवी का जाओ जेखो, यह पिल्गार करूली है मैं पुली सेरी पॉर कर दूँगा चॉप अरी कालिकोर्ट्य हम्ने यारा यही मोड़ा रहे यही मोड़ा रहे यह क्यो अरा चॉप यह यह यहन है कर यह अजय क्यो जुटनों? तिय वजब शुटनों? ये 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 क्यो? हाई-जय को घृता है व्यूक्त इयुटनों? ये ये क्यों लाइ जोना जोना कोई नहीं बससकता क्रिषिस के ले टैटु लेट इस श्रहहमने है कि मुला कि डिएकर में लेटे सहरा निटतना है कि मैं टोने हाइन выпуск की जहांसे के लिए लिए अठीज हकले है अधैक जहाम कि सोंदेगीあ टिंदेख्न लेजिस एल वहह है लोगता यह रहा हूं, यह रहा हूं गया कहा हूं? चोटे निकल गया स्थाला अब अपनी जान बता कहां जा रहा है चल पहुंचा देता हूँ अरे वहां ये का जम्राज कवान है अरे तेरे घर छोड़ देता हूँ आई लव अशोक इतनी चिंदा क्यों करते हो वो खुनी एक बार बच किया तुमसे दुबारा नहीं बच सकता यह बंबई शहर इंसानों का समंदर है यहां कौन किसको ढूल सकता है अब ना वो मिलेगा ना मैं अपने आपको बेगुना साबित कर सकूँ एक मिनिट लोग कहते हैं कि यहां से समंदर में जितनी दूर सिक्का फेंको उतनी ही जल्दी मुराद पूरी होती है यह लोग कमजोर लोग इन फजूल बातों को मानते हैं अब तो फलसिफा जाड़ने लगे लुकसान तो नहीं होगा न होगा एक रुपय का अच्छा बाबा नहीं नहीं आंखे बंद मोच आके गिरा सी था पानी में अच्छा अशुक अब तुम्हे वह फूनी जरूर मिल जाएगा यह तुम्हर पस कैसे है यह कुछ नहीं है थेरो सुनिया बता हूँ यह तुम्हे कहां से मिला मैंने कहा था ना कि मैं बंबई मॉडलिंग के सिल्सले में आ रही हूँ मैं मॉडल सेलेक्ट हो गई हूँ यही नवाब साब के जेवरात की निलामी के लिए निलामी कब यही 11 तरीको चार दिन के बाद मिल गया आए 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 क्या हो गया तुमें कुछ बोलोगी भी या नहीं सुनिया तुम्हरा सिक्का चल गया मंजर खुद चलकर मेरे पास आ गई मगर कैसे मैं समझी नहीं यही निलामी वो लोग जेवरात के पीछे पड़े हो है कौन लोग जिन्होंने मुझे मानने की खुशिश की देखो सुनिया मैं तुम्हें सब कुछ समझाता हूं पहले तो यह बता दूं के मेरा नाम अशोक सक्सेना नहीं कमल मलोत्रा है कमल मलोत्र हाँ उन्होंने जोहरी का खुण किया इल्जाम मुझ पर लगाया यह सारी कहानी उस जेवरात के एक्जबिशन में शुरू हुई थी और मुझे यकीन है कि उसी जेवरात की निलामी पर खत्म होगी सुनिया तुम वाकी मेरे लिए बहुत लग्यों अब तुम देख ले ना अगर मैंने उन बदमाशों को नहीं पकड़ा तो मेरा नाम कमल मलोत्रा नहीं कर तो में बहुता की है कर दो कर दो काप्टन साथ हमारा वफादार कुट्ता हमारे वफादार दोस्तों को बहुत अच्छे तरह पहचानता है वैसे तुम्हारा आना तो हमेशा अच्छा लगता है सोनिया लेकिन हमारा अपॉइंट्मेंट तो खलका है कोई खास बात कमल मलहुत्रा क्या मतलब यही कि मैंने कमल मलहुत्रा को अपने जाल में फसा लिया है अच्छा है वो कैसे है जिस ट्रेन से मैं सफर कर रहे थी वो भी उसी ट्रेन में आ रहा था मुझे बहुत जल्ड सब कुछ मालिम हो गया और मैंने बहुत जल्ड मोहबत का जाल बुलना शुरू कर दिया मोहबत और का सबसे खुबसूरत जाल थैंक्यों आगे तो सब्सक्राइब जानता है कि आपकी नजर नवाब साब के जेवराग पर है और वो वहां पहुंचने बाना है तो आखिर मचली कांटे तक पहुंची गई टोनी सुनिया अब नवाब साब हमारे काम आएंगे बरसों हम नवाब साब को पार्टी दे रहे हैं और उस पार्टी में कमल मलहुत्रा को बुलाना तुम्हारा काम है ओके नो प्रॉब्लम साब विचारा कमल मलहुत्रा आपके जाम से अपना जाम तक लाना चाहता था उसको अपने अंजाम की खबर नहीं सर अब तीनों एक्के आपके आत्में आ गए और चौथा हमारी आस्तीन में है लुका उसे खबर कर दो कमल मलहुत्रा के खून से हमारी पार्टी में रंग आ जाएगा सुनिया बहुत अच्छी लड़की है मा बहुत चाहती है मुझे उसकी मदद से मैं अपनी मंजिल तक पहुंच चाहूँगा मा जी को चिठी लिखी जा रही है पंदे का भी सलाम लिख देना मेरे कपड़े मिल गए नहीं वे धोबी की दुकान खोल रहा हूँ इसलिए पास परोशियों के यहां से कपड़े जमा कर रहा हूँ चलो जल्दी तयार हो जाओ तुमको जाना है और यह हिसाब भी देख लो सो रुपए पचास पैसे मालूम है और इसके पचीस रुपए भी जोड़ देना हां तुम्हारा करदा बढ़ता जा रहा हा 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 खलास अस्तरा टैंक यह सब क्या है अपना तज्रूबा हथियार जेब में हो तो तुम्हारे कोई बाल भी बीका नहीं कर सकता है कमल त इतने सारे महमानों की बीच में कोई मेरा क्या कर सकता है तुम्हारा सफाया अरे एक दो को छोड़कर तुम तो अपने दुश्मनों को पहचान दे तक नहीं हो कमल इसमें पतलून तो है न अरे उसके दस रुपे तो लिखना ही मैं भूल गया तोटल एक सो पैंटीस रुब येस और जो भी मेरे नाम से चौकेगा वही मेरा दुश्मन होगा कमल मलोत्रा किलर एट लार्ज इनाम दस हजार तुम इस पाकी में नहीं रोगे कामरा कमल मलोत्रा को ये नहीं मालूम होना चाहिए कि इस पाकी में जितने भी मेमान हैं वो सब हमारे आद्मी है मा मैंने तेरी सारी चिंता दूर कर दी मैंने एक लड़की पसंद कर ली लड़की जिसकी सूरत से ज्यादा खुबसूरत उसका नेचर है कंगा की तरह पाक चमना की तरह पवित्र कोई बल कोई टेडापन नहीं भोली भाली सीधी साधी फूलों की तरह नाजुक और मुलायम विश्वास और भरोयसे का दूसरा नाम एक ही है सोनिया कमल मैं इस सफर में इससे खुबसूरत घटना और क्या हो सकती है कि तेरा हाथ हाथ में आ गया जिराग राह में चल उटे है कमल मैं तुम से बहुत जरूरी बात करना चाहती हूँ आपने कहा था पार्टी जरू हो जाने पर मैं आप कोई आते लगा थैंक यू और वह तुम्हारी जरूरी बात है कुछ नहीं फिर कभी बताऊंगे अब पाटी का वक्त हो गया है सर कमल मरोत्रा सुनिया के रुम में पहुंच गया है पस आता ही होगा कहते हैं नाम लेते जो आ जाए बड़ी लंबी उमर होती है उसकी आपको कोई और समझ बैठर था इस आपको कोई और समझ बैठर था येस आभी का नाम है ये आपका पर्स गिरा पड़ा था थैंक यू, Mr. Rajdan क्या बात हैर राजदान साहब, आप ने तो कुछ लिया हि नहीं और आप भी कुछ लीजिये न, Mr. कमल मरोत्रा आप है हमारे मेजबान, Captain S.P. Singh, S.P. Singh Singh Shipping Company के मालिख हलो क्या बात है कमल मरोत्रा साहब, आप कुछ परशान से दिख रहे हैं ऐसी कोई खास बात नहीं मैं किसी का इंतजार कर रहा था कौन है वो क्या हम आपकी कुछ मदद कर सकते हैं थैंक यू मैं आपको तकलीप नहीं देना चाहता कैप्टन सहाब नवाब सहाफ का आने कर टाइम हो गया है टाइम ओ खोब या दिला तो वो तुम हो कैप्टन स्पी सिंग सिंग शिपिंग कंपणी के मालिक एक खुनी कुनेगार कातिल और भी बहुत सी खूबिया हैं हम में डाका, स्मगलिंग, आतंक वादियों को हथ्यार सप्लाई करना तुम खुनी हो सिंग सिर्फ इतना ही काफी है तुम्हें फासी दिलाने के लिए अब तुम बच नहीं सकते अरे साहब, कुत्ते का पट्टा जब मालिक के हाथ में होता है तो कुत्ता समझता है कि मालिक का पट्टा कुत्ते के पास है वैसे पुलिस स्टेशन यहां से सिर्फ पांच मील दूर है तो फिर मैं इजाज़त चाहूँ अभी आपको मालूम पर जाएगा के कौन मालिक है और कौन कुत्ता इक्सकृब मिस्टर कमल मलाध्रा अब तो आप समझ गये होंगे के मालिक कौन है दे जो इस कुत्ते को यहां से बाहर चलो अब केप्टन साहब हुदूर मैंने कहा अदा बढ़ते आई आई ये वेल्कम नवाब साहब क्या बात है कैपिन साथ मैफिल का रंग चड़ा हुआ है और आपका रंग उड़ा हुआ है ये बात नहीं मैं आपको इतनी जल्दी अक्सपेक्ट नहीं कर रहा था ये तो वही बात हुई मुस्कुराते हुए यूँ आए वो मैं खाने मे रुक गई सांस छलकते हुए पैमाने में वा सुभान अल्ला हो ना हो तुम मेरे दोस्त कमल मलोतरा हो अमा कहां हो यार हम वहां है जहां से हमको भी खुद हमारी ख़बर नहीं आती नवाग साहब अमा कमल साहब कमाल करते हैं इतनी दूर खड़ें यारों के रूबर हो आईए नवाब साहब आप बुलाएं और हम ना हैं सुभान अल्ला हो गुजरेगी जब मिल बैठेंगे दीवाने केप्टन साहब अब मैं फिल में रंग जमेंगा अरे रंग जमाने के लिए तो हमें बुलाएं गया है क्यों कैप्टन साहब इसका मतलब यह है कि आप हजरात एक दूसरे को जानते हैं अरे मुझसे बहतर इन्हें कौन जानता है अगर मैं ने कहीं मिलनू तो यह मुझे छो इंतजान उस सरफ किया गया और आप कहां बैठेंगे मेरा तो कुछ न कुछ इंतजाम कैप्टन साहब ने तो पहले ही किया होगा बले ही कर रखाओ मिया लेकिन आप हमारे साथ बैठेंगे मेजबान की राय पूछना बहुत जरूरी होता है ना वाप साहब अरे भाई इसम हाई ये ओल फ्रेंज चलिए जोनी जब तक ये नवाब साहब के साथ हैं कुछ नहीं कर सकते हैं किसी तरह इन दोनों का अलग करने के कोशिश करूँ थास ग्राक मिजब साहब कर्याए चलिए झाल झाल करने नहीं है कभी ये हाथ है हम सपर भी हो जाते भी है साथ चलते कभी मड़ जाते है इस तरह से रख देते हैं दुनिया बदरते कभी ये हाथ है हम सपर भी हो जाते भी है साथ चलते कभी मड़ जाते है इस तरह से रख देते हैं दुनिया बदरते दुनिया बदरते हैं तो न पूछो होता है क्या मेरे दिर चाए जे खर दिर जाही बे अच्छा रकिन मिलता है तुनिया बदरते हैं दुनिया बदरते हैं तो न पूछो होता है क्या मेरे दिर चाए जे खर दिर जाही बे अच्छा रकिन मिलता है कोई न न न आया जो भी केरे बिंके नहीं जाता यहां से न न करते हैं तो न पूछो होता है इस तरह से रख देते हैं दुनिया बदरते हां बदरते हैं ोछो façon चार तरप है मौत का पहरा बंद है सब्रा है मौत के जुदेदर दर्ब गिरेंगे पर्द भुई बाहरे चार तरप है ओट का पहरा बंद है सब्रा है मौत के जुदेदर दर्ब गिरेंगे पर्द हुई बाहरे इतनी बिरहम है कि तौब़ों मार डाले कले में की मिलते कभी मुड़ जाती है सधा से रख देते है दुनिया बदर की अभी ये हाथ है हम सफर भी हो जाते भी है साथ चल के अभी मुड़ जाते है इस तरा से रख देते है दुनिया बदर की अभी हाथ क्याप्टन साहब, शब बखेर, गुद नाइट क्याप्टन साहब, ये कुट्टे का पट्टा पड़ा हुआ मिला इस पर आपी का नाम लिखा हुआ है, क्याप्टन S.P. सेंग जब बखेर, वा, मौसम गुलावी शरावी हो रहा है, शौक फर्माइए, शुक्रिया, आप सिगरेट नहीं पीते, मिया कभी चुआ तक नहीं, हाँ थोड़ा बहुत शिराब का शौक कर लेते हैं, गरीब खाने तशिफ लाइए, दो दो पैग हो जाए, बहुत बहुत शुक मगर आज मेरी पुलीस कमिशनर साब के साथ मीटी है, पुलीस कमिशनर, मिया इस कौम से बच कर रही है, ना इनकी दोस्ती अच्छी ना दुश्मनी अच्छी है, मिस्टर कमल मलो तरफ, कमिशनर साब ने आपको बलाया, फिलीजर, दोनों तरफ है, आग बराबर लगी कमिशनर साब को कैसे मालू हो कि मैं नवाब साथ के साथ था, कमिशनर साथ को नहीं, बगर कैप्टन साथ को मालूम था कर दो किमे बराबर लगी है, मिर्ए तकलीफ सर्फ एक मिनट के होगी उसके बाद आराम ही आराम काट दो आराम में आराम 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 ही इस ही जित आ आराम के बėkजिफ आराम ही सर्फ nothing काट आराम आराम हे ले दो करेंगी दुछ सकीज़ी दीम कि नीम Bentley कि मेर दुट ए 시 देवल एल करी का? छीज़ाफ, छीज़ाफ! कहा जीज़ाफित वो तुमारी दरफ गया, बचता ने चाहिए कहा जा रहा है साथ, बात पर छोड़ दो 135 पहले के और आज जितने होंगे उतने, सब एक साथ वसूल करूगा कमाल है, तुम्हें पैसो की पढ़िया वो लोग मेरे पीछे पढ़े हुए हाँ, जैसे बीवी शोहर के पीछे पढ़ जाती है, आए खान सामने अरे पेंटरे बाजी तो अपना खानदानी पेशा है, आजा बच्चो तुम्हेरा जवाब नहीं यार तुम्हेरा जवाब नहीं यार रांदेवाला सवाल करता है तो जवाब देना पड़ता है भाई यार वो लोग समुंदर की तरफ गए किल देम किल देम बाफ करना भाई अबे तू कहां से आगया आए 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 मर्दूर नफातिया नजरूर आए आए अ अ आपका यार आपका करें करें क्या तुम भगवान का नाम लेके मर जाओ मैं खुदा का नाम लेके मर जाताओ उना इस आपका आपका और आपका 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 मज़े की बात तो यह जंटलमेंट के पुलिस डिपार्टमेंट ने हमें यह जताने के लिए के कमल मरौतरा पुलिस अफसर नहीं है उसी के सर पर दस हजार रुपए का एनाम लगा दिया मैं आप से पूछता हूँ क्या यह पुलिस का फर्ज नहीं बनता कि अब वो यह नाम लूका को दें लेकिन वो नहीं देंगे क्योंके पुलिस वाले बहुत छोटे दिलके होते हैं कोई बात नहीं लूका को यह नाम हम देंगे टोनी शिकार करने के लिए दो की जुरूरत होती है एक वो जो गोली चलाए और एक वो जो शिकार को घेर कर सामने लाए सुनिया सुनिया हम तुम्हें भी इनाम का हकदार समझते हैं तुम्हारी मदद के बगएर कमल मलहुत्रा की मौत नामुम्किन थी आइम सॉर्य जेंटर्मन नवाब साथ के जेवरात की निलामी में अब सिर्फ दो दिन बाकी रह गए हैं लोनी ये इम्पियरल होटेल है इसी होटल में जेवरात की निलामी होगी ये स्टेज है जहां पे सुनिया जेवरात की नुमाईश करने आएगी सुनिया का बदन हीर जवारा से जग मगारा होगा ये वो जगे है जहां पर खरीदार बैठेंगे और इन लोगों में कुछ हमारे आदमी भी होंगे ये नवाब साहब के जेवरात हैं और इस साज में हमारे नकली जेवरात होंगे नकली जेवरात? ये नकली जेवरात, हू बहू नवाब साहब के जेवरात की तरह आप बनाए गए है कोई पहचान नहीं सकेगा ये असली हैं या नकली और सोनिया डांस करते करते इस खूबसूरती के साथ जेवरात बदल देगी ये किसी को खबर तक नहीं होगी राइट सोनिया जी क्या बात है कुछ नहीं सर आंख में कुछ पढ़ गया हमारा प्रोग्राम बिल्कुल साफ है एनी क्वेश्चन्स थैंक्यू जेंटलमेन सोनिया मुझे टर्क प्लब में मिलना है दस बजे है यह सर क्या बात है तुम तो मुझे ऐसे देख रही हूँ जैसे कोई मुर्दा जिन्दा होकर सामने आई क्या गया हो कमल तुम ठीक हो कमल तुम्हें नहीं मालूम मेरा क्या हाल हो रहा था मैं कितनी घबराई होई थी मुझे डर था कि तुम रुक क्यों गई तुमने क्या सोचा था क्या हो सकता था मुझे वो मैं तुम तुम पाटी के बाद नहीं मिले थे न तो तुमने ये समझा कि अब मैं तुम्हें कभी मुझे सोच रहा हूं कि तुम जैसी लड़की तुम जैसी लड़की कैसे बनती है कमल मेरी बात मानो मुझे अपनी जिंदगी से निकाल दो अभी इसी वक्त मुझे हमेशा के लिए छोड़ दो सोन्या अगर तुम मुझे छोड़ना चाहो तो मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा हरा हमारे बीच कोई दिवार भी तो नहीं रही जिसकी मुझे तलाश थी वो बदमाशों का सरदार मुझे मिल चुका है कैप्टन एस पी सिंग कैप्टन हाँ वही सेंग चिपिंग कंपनी का मालिक जिसने हम सबको दावत दी थी और जिसकी आँखों में नवाब सबके हीरे चमक रहे हैं यह तो बड़ी अच्छी ख़बर है हमी सेलिबरेट करना चाहिए एक मज़े की बात तो मैं बताना ही भूल गया जब मैं पाटी में पहुंचा तो मुझे ऐसा लगा कि शिकार खुछ शिकारी के पास पहुंच गया है भाटी में हर आदमी को मेरा ही इंतजार था ये तो समझने की बात है कि उनको पता कैसे चला के मैं वहाँ आने वाला हूँ क्या तुम बता सकती हो? किसने बताया होगा उन्हें? बड़ी बड़ी ताजुप की बात है खेर इसमें हमें परेशान होनी की कोई ज़रूरोत नहीं ये राज पुलीस खुद मालूम कर लिए पुलीस को तो ख़बर करनी है सोच रहा हूँ उन्हें यहीं बुला लो तुम्हें कोई इतरास तो नहीं मुझे इतरास क्यों होगा? अलो? अपरेटर गेट में पुलीस स्टेशन प्लीज कोला पीना छोड़ दिया है जो और इंज में मजा है वो कोला में का क्यों? अलो? पुलीस स्टेशन? अलो? अलो? पुलीस है? अलो? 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 मैं अंदर आ सकता हूं सॉरी मैं बाहर जा रहे हूं कैप्टेन साब से मेरा अपॉइंटमेंट है मुझे मालूम है अपॉइंटमेंट एक घंटे के बात है मैं अपने बेडरूम में किसी अजनबी को जाने नहीं देती तुम तो कहती थी तुम अपने बेडरूम में किसी अजनबी को आने नहीं देती लेकिन ये शायद तुम्हारे लिए अशन भी नहीं है क्यों? ने! बिच्च! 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 ने! बिच्च! जे! आपाटो एाटो एाटो और फटाटोma पुरा एाटो खाटो झाल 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 सुनिया सुनिया मैं कुछ दिर के लिए बाहर जा रही हूँ वापस आके सब समझादोंगे मेरा इंतजार करना सुनिया सुनिया झाल सुनिया सुनिया झाल शुश। अबैज। हो मेर रूम 207 से बोल रहा हूँ. आप मुझे बता सकती है के सोनेय शॹास्तफ का गई है? औल इंडिय टॉफ खिलिब अल इंडिय टॉर्फ kलब टैंक यू प्रिज्टा गोड़ा पचास अधार जिसकी विसाल आपको सारे हिंदुस्तान में नहीं मिलेगी यह खार तुम को मात करता है पचास अधार पचास अधार बोलिये साथ हजार कहा है मालाई साथ हजार वैरे गुड़ शाब बाश साथ हजार तुम जिन्दा चाय के होटो तक पहुचने में दुनिया बदल जाती है कैपन साथ सोनिया मिस्टर कमल मलहत्रा को चाय तो पिलाओ नहीं कैपन साथ मैं आपकी चाय पी लेता हूं इसमें शक्कर ज़रूर होगी मैं अभी आई अररे आप का जा रही है पहले मुझे अपने कमरे में बिठा कर यह चली आई अब यहां से भी जारे है ये तुम्हारे कमरे में था आप हैरान क्यों और इनके कमरे में तो मर्दों का आना-जाना लगाय रहता है अब देखिये न, लूका भी इनके कमरे में था, लेकिन वो बदनसीब था, खुश किस बद तो मैं था के बच निकला, वो विचारा तो मारा गया लूका मारा गया? वाँ वाँ वाँ, क्या चाल चली है अपने कैप्टन साथ, लूका को मारकर नरॉत्तम जोहरी के खून का सबूत हमेशा के लिए मिटा दिया, और एक और खून का इल्जाम मुझ पर लगा दिया, मैं बेवकूफ प्यार के जाल में फस्ता गया, और आपकी चाल कामियाब हो ग वारा भोला भाला दिल तोड़ दिया, पर खूरदार, पुलिस के सारे दाव पेश तो तुमने सीख लिये, लेकिन एक्टिंग की ट्रेनिंग में पीछे रह गए, जी हाँ, एक्टिंग की ट्रेनिंग में सोनिया से ले लूँगा, महबत का नाम लेकर नफरत का जो सबक तुमारे अंदर छिपी हुई एक गंदी, किरी हुई औरत है, जो दिलों से खेलती है, तोड़ती है, अरे तुमसे अच्छी तो एक वैश्या है, कम से कम खुला धंदा तो करती है तुम लोग वो दरिंदे हो, जिनके जुर्मों की जड़े समाज के कीचड में फैली हुई है, जिन्हें मैं उखाड कर फैंक दूगा, अब और सांस नहीं लेने दूगा टोने, हुँ इस का घुड़ा है, वी सिजार अबर के बादे उने, तुम विच नहीं क्यों आहसे, जिसमार कि पचास हजार पचास हजार, मरानी साब की बोली है पचास हजार, फचास हजार एक, फचास हजार दो, पचीस हजार क्या का 50,000 की बोली साहब तो पहले हो चुकिए कमाल है मेरी मर्दी है मैं पचीस हजार ही दूँआ पच्छास हजार गोडा नंबर 16 पच्छास जार एक पच्छास जार दो 15,000 पचास जार तीन मिस्टर महलानी इस टट्टू के लिए पचास हो जार मिस्टर महलानी अब लुट गए मुझे आपसे पूरी अंदर दी है देखिए सैवान अभी आपके जार आ है 17 नमर का गोड़ा उमर सिर्फ दो साल खन्डला स्टू फर्म जाया है हा कंड उनके थीagn किसी पूराने टाफेले से है और मुझे लगता है आपकिसी पागल कोड़ है भुजूर मैं आपसे दर्खास करता हूं आप्टिस्टर मत किजिए प्लीस ? थीक है मैं बोली लगाता हूं 25 थेंक यू 25,000 25,000 3-30,000 40,000 40 40 40 40 आंगे बढ़िये सहवान 50 50 कोई 60 बोलेगा 50 कोई 60 बोलेगा 60 रुपए आपका मतलब साथ हजार ना अरे हर्गिस नहीं साथ मेरा मतलब साथ रुपए है और वो भी ज्यादा है पुलिस को बलाओ अलो पुलिस हम कहा थे हैं पचास पचास हाँ पचास हजार पचास एक एक लाग एक लाग हाँ चलिए धेर लाध ओो यह बेवाकूफ भीच कहा से आ गया आप नाराज मतों यह दो लाग पचासो सार एक पचास दो पचासार दो पचासार दो पचासार ना यह सरहिट अरे बड़ी देर लगा दी आप लोगों नहीं में चल सीथा चल अरे इंस्पेक्टिस अब एक मिनिट भोली खतम नहीं हुई दोलाट अरा गोरा मेरा होगा दोलाट एक मिनट टेक यूर सीट कैप्टन सहाब चाय के होटो तक पहुंचने में दुनिया बदल जाती है आपका बड़ी वेच्छेणी से इंतजार हो रहा है वाप पुलीस खामका मेरे पीछे पड़ी हुए मैं बिल्कुल निर्दोश हूँ हम शुरू से जानते हैं कि तुम बिल्कुल निर्दोश हो हम यह भी जानते हैं कि नरुत्तम जोहरी और लुका के कतल में तुम्हारा कोई हाथ नहीं है मगर यह सब जानने के बाद मेरा नाम की उचाला जा रहा है मेरी फोटो की उचाप रही है क्यों मुझ पर इनाम लगा हुआ है क्योंकि तुम एक अजीब राज के ताले की डूप्लिकेट चावी हो जो कि इत्फाक से हमारे हाथ लग गए हो मैं समझा नहीं कमल साहब जिस तरह जमाने ने बड़ी अजीम हस्तियां पैदा की है उसी तरह क्राइम और जुर्म की दुनिया ने पैदा किया है कैप्टिन ए सबसे काबिल सी आइडी ऑफिसर बेजा है मगर सिंग की एक आदमी लुका ने उसका कटल कर दिया उसकी जगह एक दूसरा आफिसर मुकरर किया गया लेकिन हमें डर था कि कहीं ये भी उसी तरह खत्म न किया जाए अब ये हमारी खुशनसीबी समझो ये अपनी बदनसीबी इस पी सिंग को शक हो गया कि तुम ही हमारे देट्य अफिसर हो पर उन्होंने ये कैसे सोच लेके मैं तक वही चैंटा का जो नाम है वही नाम तुहरा है कमल मलुत्रा तुम्हें याद है एक फोन तुम्हें आया था होटेल कॉंटिनेंटल रूम नमबर टू टू नाइन में तुम्हें बुलाया गया था जी वो फोन मैंने किया था और उस कमरे में तुम्हें देखकर सिंग को पूरा यकीन हो गया के तुम ही C.I.D. आफिसर कमल मलोत्रा हो इस क्यों सभूत वो अपने पीछे कोई सभूत नहीं छोड़ता यही सकी चालाकी का सभूत है तो क्या आप उसकी चालाकी को अपनी किसी चालाकी से सभूत तक नहीं पहुचा बर्खुरदार, नवाब साहब से कहकर हमने ही जेवरात की निलामी का ड्रामा केला था क्योंकि हम जानते थे हीरे जवारात ही सिंग की कमजोरी है मगर ये बहतरीन मौका भी तुमारी वज़ा से हमारे हाथ से निकल जाएगा मेरी वज़े से? हाँ मैंने क्या किया? सोनिया से तुमारा जो प्यार था वो तुमने सिंग के सामने खोल कर रख दिया तो क्या हुआ? ये मेरा जाती मामला है इस से सिंग को क्या मतलब? तुम अभी तर्ट नहीं समझे? क्या? वही लड़की सोनिया हमारी C.I.D. आफिसर है और उसी का असली नाम कमल मलहुत्रा नहीं ये नहीं हो सकता ये हर्गिस नहीं हो सकता आप सम मिलकर मुझे धोका दे रहे हैं या खुद धोका खा रहे हैं आपको मालूम नहीं कि उसने मेरे साथ हर मोड़ पर परेव किया है वो मुझे नवाब साथ की पार्टी पे ले गई जहां मेरी मौत की तैयारिया थी बहाँ से बच निकला तो लुका की खुद के इंजाम में फसा दिया मुझे वो मकार धोके बास उसने तुम्हें कोई धोका नहीं दिया ये मेरा ओडर था की वो तुम्हें पार्टी में ले जाए क्योंकि मैंने उसे यकीन दिलाया था की मैं तुम्हें हर ख़तर से बचा लूँगा रही लुका की बात लुका तुम्हें मारने के लिए उसके कमरे में आया था मगर उस लड़की ने अपनी जान की परवा किये बगैर तुम्हारी जान बचाने के लिए लुका को मार दिया यह आप क्या कह रहे हैं वो अपने से ज़्यादा तुम्हें चाहती है मगर उसलिए मुझे यह सब पताये क्यों नहीं इसलिए कि वो एक CID आफिसर है एक फर्शेनाज CID आफिसर जो सुन सकती है देख सकती है मगर अपनी जबान बंद रखती है और वो हमारा पहला CID आफिसर कौन था जो लुका कहा तो मारा गया जानते हो कमल का सगा भाई देख कर मलोतरा मैं उसे दिख धारा लेकिन उसका चेहरा नहीं पड़ सका मैं उसकी आँखों की जुबान नहीं समझ सका मैं उसे पहचान नहीं सका इंस्पेक्टर जिसने मुझे इतना चाहा मेरी जान बचाई मैंने उसी को मौत के पास भेज़ दिया दिचारी कमल मलोतरा को महबत के जाल में फंसाते फंसाते खुद फंस गए मैंने कुछ नहीं बताया मैं तो खुद उसे फंसा कर लाई थी मैं तो समझ रही थी कि लुका ने उसे मार दिया अच्छा इस सीडी अभी तक वो जिन्दा है और लुका मारा गया वो भी तुम्हारे कमरे में आप लोग समझते क्यों नहीं यह सब पुलीस की चाल है वाई डूंट यू अंडरस्टैंड वो चाते हैं कि हमारा प्लान बिगड़े वो चाते हैं कि हम एक दूसरे पर शक करें आउ तुम तुम पूर रहे हो आई तुम कहना कचाती हो सिर्फ इतना सुख अगर कमल मलहुत्रा मुझे अपनी प्रेमी का समझता तो आपके सामने यह कभी जाहर होने नहीं देता क्या वो नहीं जानता कि यह रास खुल जाने के बाद खुद उसका प्लान खत्रे में पर जाता और साथ-साथ मेरी जान भी प्रुटस जाओ जाच करो सुनिया प्रुटस ने तुम्हारी वफदारी साबित कर दी है अब तुम पर शक की कोई गुंजाइश नहीं थैंक यू सार मैं अपने फर्ज से कभी गद्दारी नहीं कर सकती तुम से यही उमीद थी हमारे प्रोग्राम में कोई तबदीली नहीं होगी मंजिल सामने है और सिर्फ एक दिन का फासला है सबसे ज्यादा समझदार तो हमारा ब्रूटस निकला सोनिया की गद्दारी का राज तो खोल दिया लेकिन उसे पता नहीं लगने दिया कि हम उसकी असलियत से वाकिफ हैं फिर आपने उसे जानों की दिया उसे खतम करते लाची अब अब हमने अपना प्लान बदल दिया है मजूदा प्लान में सोनिया की बहुत सक्ष जरूरत होगी काम निकल जाने के बाद हम इस मुल्क से निकल जाएंगे और सोनिया इस दुनिया से दर्वाजा नहीं खुलेगा, नीलामी में जो भी होगा, वो सब तुम इस टीवी पर देख सकोगे ये क्या तमाशा कर रहे हैं आप, मुझे क्यों रोक रहे हैं, क्यों नहीं मिलने देर रहे हैं उसे आप समझते नहीं उसकी जान खत्रे में मैं सब समझता हूँ, आप कुछ नहीं समझते, मैं उसका रास खोल चुका हूँ, कैप्टेन एक पल के लिए भी उस पर भरोसा नहीं कर सकता उसका एक-एक कदम मौत की तरफ बढ़ता जा रहा है, और तुम क्या सोचते हो, मैं उसे जान बूच कर खत्रे में डालूँगा, वो मेरी बेहन की तरह है पुलीस वालों का किसी से कोई रिष्टा नहीं होता, आपको अपने काम से मतलब है, सबसे पहले आप एक पुलीस ओफिसर है और वो क्या है तुम समझते क्यों नहीं, कैप्टेन अभी तक उसे नहीं, तुम्हें C.I.D. ओफिसर कमल मौनोतरा समझता है और अगर कैप्टेन न तुम्हें उसके साथ देख लिया, तो फिर वो बच नहीं सकेगी और फिर उसकी मौत के जिम्मेदार तुम होगे वो मेरे जीतेजी नहीं मर सकती, मैं उसे मिलकर ही रहूँगा इस कमरे से बाहर नहीं जा सकते हो, तुम इस वक्त पुलिस की हिरासत में हो अगर उससे कुछ हो गया तो मैं उससे कुछ नहीं होगा मेरे कमल, अशोक, तुम्हारा नाम जो भी लिखतू, वही अच्छा लगता है अब तो तुम्हें पता चल गया होगा कि मैं कौन हूँ, क्या हूँ जब मैं अपनी मन्जिल की तरफ चल पड़ी थी, तो ना कोई ख्याल था, ना सवाल जिन्दगी से प्यार ही नहीं था, इसलिए मौत का कोई डर नहीं था लेकिन अब मैं मरना नहीं चाहते, जीना चाहते हूँ, अब तो जीने की तमन्ना है, वज़ा है तुम अपनी मकसद की तलाश में बहुत दूर निकलाई हूँ, अन्जिल सामने है, फासला कम है, रास्ता मुश्किल है शायद मैं वापस न लोट सकूँ मुझे अपनी मौत का गम तो है, पर डर नहीं, मेरी जिन्दगी अब अधूरी नहीं, तुम्हारे नाम का सिंदूर जो मैंने अपनी मांग में भर लिया है, तुम्हारी कमल, सोनिया, मेरे बाद कमल के लिए इसमें कैप्टन साब के नकली जेवरात है, प्लान के मुताबिक इन्हें तबले में रख दीजेगा इंदर भाया, अगर मुझे कुछ हो जाए, तो ये आप कमल तक पहुचा दे इसमें प्लान के मुझे कुछ हो जाए, तुम्हारी के लिए इसमें प्लान के लिए जो चल से निकल गई दा जो चल से निकल गई दाथ नहीं फिर आने वाले एक रात की सारी बात है समझाने वाले जो चल से निकल गई दाथ नहीं फिर आने वाले एक रात की सारी बात नहीं समझाने वाले एक रात की समझाने वाले आज तो बाजी होगी लगानी आज तो बाजी होगी लगानी तहती हो मैं ये पुखाँ काम तो होगा तुझे को लगाना तो लग हो जाए प्यार आए तर तुसी ही ये लगर है सवाले जो चंस निकल गई दाथ जो चंस निकल गई दाथ नहीं फिर आने वाले एक रात की सारी बात है समझाने वाले आप आने है असली आने नकली कौन है असली कौन है नकली तेरी नजल जाने शकल किसी की छुपना सकेगी दिल से जो पहजाने ये लब कर दे में भी तेल गर आने वाले जो चंस निकल गई दाथ जो चंस निकल गई दाथ नहीं फिर आने वाले एक रात की सारी बात है समझाने वाले जो चंस बात है जान ने लिया तो फिर ये कदम क्यूँ है जो भी है करना कर ले मेरी जान आखिरी लापा है जान जान ले घरी पल में है जान वाली जो छास निकल गई राद जो छास निकल गई राद नहीं फिर आने वाली एक रात की सारी बात रहे समझाने वाली ही गई तो गई फिर नहीं आने वाली जो छास निकल गई राद नहीं फिर आने वाली ही पीर आने वाली नही पीर आने वाली कर घार फ अ अ कर अ आप लोग इस कमरे से बाहर मत चाहिए नवाद साहब खाण यह आज्धर इंस्पेक्टर साब सोल्या का है तुम्या कैसे हो मैं पुछता हो सोनिया का है वो बिल्कुल सेफ है सोनिया नवाब साथ है पुलिस की इस वो नवाब साभ नहींसमेक्टर साभ मगर अका कमरा अब ये सब किस ने किया वो आदली कौन था वो आप आज नहीं है कावत अपने सारे आपनी फैला दो वो आपने निकल लिनी पाए यस सर्थ सिंक को गुटा कुटा कुटे को ढूंग लेगा तो सोनिया मौत बहुत भीयानक होती है मगर हम उसे तमाशा बना कर देखते हैं एक गोली ना जाने किस खाने में है एक तरफ गोली और दूसरी तरफ भासी मौत बहुत आसान भी है और बहुत मुश्किल भी है अब हमें देखना है कि तुम्हारी किसमत तुम्हारा कहां तक साथ देती है अरे वाँ रूटस भी वापिस आ गया अर्फ हर पासा सीधा परदा जा रहा है अब हमें कौन रोक सकता है कि टाव ने आ यह थे अपकोड़े तेरी अपकोड़े जाने रहे ना इन पाए कर दो कि यूलिज हो पुर दो हाँ लुऌ जुओ पर वाफ दूआ यूजब दूए आप यूण युझ युझ ऑल हुझ जुझ टुझ अ हमे लूँ है सुनिय शिवास्तफ अशोग सक्से न मैं जानती थी तुम सरूरागे मैं जानती थी मैं जानती थी अगर मुझे देर हो जाति तो फुर्डे कुछ हो जाता तो अब मुझे कुछ भी हो जाए मुझे कौई पर्वा नहीं वह समत नहीं मैं कुछ नहीं होग तुमय मैंकूज सकता कुमाद जारा काम दरो हराम जा Suffolk तुम्हारे लिए दीरे चला रहा हूं तेज़ भादों आई यह तो सीरियस हो गया साले अरे अटो निक्षा तो खाली है लगता है भाग गया साला येस सर अटो निक्षा खाली है इडियर्स डॉनी यस सर्व रूटस को ले जाओ और तलाश करके उन्हें गोणी मार दो पानी की तरफ बाप रे रे खान तुम क्या जमके पड़ी है खुदायाद आ गया सब ठीक है अपने ही आदमी है ठीक तुमारे लिए होगा पड़ी तो मुझा है ना ज्यादा तो नहीं लगी यार की मार करामत के लिए बरकत के बराबर है तो एक और लगा दू नहीं ज्यादा हो जाएगा वो किसी भी वक्त यहां आ जाएंगे सिर्फ तीम गोली रह गए ब्रदर खान जल्दी से वो पौदे दोड़ के लगा ओके यह क्या कर रहे हैं पानी में चुप जाते हैं और इस नली के सारे सास लेते हैं अभी तक हमारे नहीं चरजले और बडीवदे लेते हैं पारे समय बड़ wanna अनletter वP मारे आया हो वP मारे लेते रहईंगे मारे धाएगर 阴ond कर हमारे लेते हैं वP oreक मारे ठाते हैं edes हुआ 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 है हुआ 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 हु वन्य हर बेटाstone! प्रुटस प्रुटस कामरान जेवराथ लाँच में रखो और चलने की तैयारी करो लेकिन सर टोनी जैसा तुम्हे कहा गया है करो यह सर क्वार्टनियर क्वार्टनियर शिप तैयार रखो हमारे सर जेवराथ रख दिये क्वार्टनियर तो पुम्हें बाल Marion क्वार्टनियर तायर जेजरे डिसकुपश ŻU प्रूर्छनियर通 सका करंपित कर टेरा कि आप मिन का आखऊ प्रच्त अब एं झाजस्ट कर दो वसी प्रॉब कर दो पार का प्रॉब वाज प्रॉब मो अब स्रॉब मो प्रेंग इजे एल जे दो वसी प्रॉब पे कर दो कर दो आकम पर पर उटो drives एकर Ooजное you पर पर चे हाँ 17 पर चुछुछु पर। और सालो। पर। आंप। अरे फ्री गुंगई। कमीनी तुझे क्या हो गया। साली इधर जलाता हूं उधर जल दिया। तेरी तो.. आप। आप। सिंग जेवरा तब हमारे कमज में है तुम्हारे लिए सिर्फ एक ही रास्ता है अपने आपको हमारे हावाले कर दो सर ये जेवरा इंके पास इंपॉसिबल ये जूट बोलकर हमें दोगा दे रहा है वीरू से कहो के फॉरन बोर्ट पर जाए और हमें इतला करें जाओ कैप्टन सेंग तुम्हारे सारे आपी मारे गए हैं अब तुम पचके नहीं जा सकते बोट की तरफ देखो हलो तुम हर तरफ से फच गए हो कैप्टन अब तुम्हें कोई नहीं बचा सकता शुक्रा पासा पलग चुका है कि मेरे हवाले गर तो मैं तुम्हारी जान भक्सतूंगा अब देख सब्सक्राइब थीजाएब थीजान बख्ष्च दूंगा वाज़ येस हेलिकॉप्टर, हेलिकॉप्टर वाइरे इने बोलियोसे बुनो कमल हीरे कमल हीरे कमल हीरे कमल हीरे करें करल करें करें कर कांचार बश्टन करें कौको भुष्ट निटिए भाइगा कांचार टीजिए ध्या दिर्टिए लगुर्ट युष्ट जिली निचे भेगो आजए आज़ आज़ बाझ किली बाझ आज़ बाझ भी फाऊ ए ग्या हो निचे ज़ीजाना यो पाल जाता है कामरान, किये मुझे दे दो और ये पस्तोर भी मदल बहुत ज्यादा है बुट भाई कामरान जो लेट्स गो, पाइलेट्स कि अन्यादा रादा, कि अन्यादा गभाई्स कि अन्यादा पिंद लुट कि अन्यादा वेडिए हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ है हुआ है हुआ है कि तुम्हारा वक्त आ गया है कैप्टन सेंग कमल मलोतरा तुम मेरे रास्ते का पथर बने रहें मेरे मनसूबों पर पानी भेर दिया तुम्हें मुझे तबाह कर दिया तुमने मुझे तबा कर दिया तुम्हें शुरू से गलत फेमिये से मेरा नाम कमाल मलोत्रा जरूर है लेकिन सी आइडी ऑफसर कमाल मलोत्रा ये है उस विक्रम मलोत्रा की बेहन जिसका तुमने खून किया था कैप्टन सिंग तुम तो मौत को एक तमाशा बना कर देखते हो मेरे हाथ में तुम्हारी ही पिस्टॉल है पता नहीं गोली किस खाने में उठाओ अपनी पिस्टॉल अब देखना है तुम्हारी किसमत कहां तक तुम्हारा साथ होती है क्यूं कैप्टन सिंग हिम्मत हार गए कायर मर गया मर्दूद नफाद या नदरू मुबारक हो बर्खुरदार अरे नवाब सब आप जहां जाएएगा हमें पाईएगा शादी का ये तौफा हमारी तरफ से एक लाख आज इनी की वज़ासे तो हम नवाब हैं वरना जेवरात के साथ-साथ हमारा टैटल भी चला जाता हैं एक तौफा गवर्मन्ट की तरफ से भी कैप्टन परजी इनाम साथ दू लाख सावितरी मैंना कैसा सा हमारे खांदान का नाम रोशन करेंगा आखर बांजा किसका है मामा इस पे किसी और का भी हक से अरे खांद का हो तुम यहां हूं यार तुम्हारी सवारी के साथ शादी मुबार्ग को बाबी अरे असे नहीं यार, शादी मुबार्ग को दोस्त इस वे प्लीज रिक्षा तूँ तूँ यह यह निक्षा यह